हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube चैनल KAVINDRA BHAIYA में। तो आज हम लोग पढ़ेंगे कक्षा सात का विज्ञान भारती यूपी बोर्ड अभ्यास चार, भौतिक एवं रासायनिक परिवर्तन। तो दोस्तों आज हम लोग पढ़ेंगे भौतिक एवं रासायनिक परिवर्तन के बारे में। तो चलिए पहला प्रश्न देखते हैं। हमारा पहला प्रश्न है, सही विकल्प को छांटकर अपनी अभ्यास पुस्तिका में लिखिए। भौतिक परिवर्तन में, ठीक है, भौतिक परिवर्तनों में इसका ब नंबर सही है, पदार्थों के अणुओं में कोई परिवर्तन नहीं होता है। ठीक है, ख नंबर है, निम्नलिखित में से कौन सा रासायनिक परिवर्तन है? तो इसका स नंबर सही है, कागज का जलना। कागज का जलना एक रासायनिक परिवर्तन है। ठीक है, और दूसरा प्रश्न है, रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। तो क नंबर प्रश्न है, गर्म करने पर लोहे का लाल होना। देखिए दोस्तों, यहाँ जहाँ जहाँ पे ये रेड रेड का लगा हुआ है, यहाँ पे रिक्त स्थान है। ठीक है, परिवर्तन है तो भौतिक। ठीक है, गर्म करने पर लोहे का लो लोहे का लाल होना भौतिक परिवर्तन है। ठीक है, ख नंबर है, भौतिक परिवर्तन में वस्तु के भौतिक गुण बदल जाते हैं। ठीक है, ग नंबर है, बल्ब का जलना भौतिक परिवर्तन कहलाता है। घ नंबर है, चीनी का सॉरी चीनी गर्म करना रासायनिक परिवर्तन है। और अंगा नंबर है, ऐसे परिवर्तन जिनमें नए पदार्थ बनते हैं रासायनिक परिवर्तन कहलाते हैं। ठीक है, तीन नंबर प्रश्न है, सही कथन पर सही तथा गलत पर गलत का निशान लगाइए। तो क नंबर है, फल को चाकू से काटने पर चाकू तथा फल के बीच पारस्परिक क्रिया होती है, तो यह हम लोगों का सही है। ख नंबर है, प्रत्येक परिवर्तन के पीछे कोई ना कोई कारण अवश्य होता है, यह भी हम लोगों का सही है। ग नंबर है, चावल का पकना भौतिक परिवर्तन है, यह भी हम लोगों का सही है। घ नंबर है, मोमबत्ती का जलना भौतिक परिवर्तन है, तो यह हम लोगों का गलत है। और अंगा नंबर है, कागज कागज का जलना रासायनिक परिवर्तन है, तो यह हम लोगों का सही है। चार नंबर प्रश्न है, भौ सॉरी चार नंबर प्रश्न है, निम्नलिखित प्रक्रमों के अंतर्गत होने वाले परिवर्तनों को भौतिक अथवा रासायनिक परिवर्तन के रूप में वर्गीकृत कीजिए। तो दोस्तों आप सब ये सब देख सकते हैं, अ से लेके द तक जो है, इसमें से हम लोगों को बताना है कि कौन भौतिक परिवर्तन है और कौन रासायनिक परिवर्तन है। तो चलिए पहले अ नंबर देखते हैं, कोयले को जलाना, एल्युमिनियम के टुकड़े को पीटकर उसको पतला बनाना। स नंबर है भोजन का पाचन, और द नंबर है जल में शक्कर का घोलना।
तो उत्तर है रासायनिक परिवर्तन में आएगा कोयले का जलना और भोजन का पाचन, ठीक है। और भौतिक परिवर्तन में आएगा एल्युमिनियम के टुकड़े को पीटकर उसको पतला बनाना। और पाँच नंबर प्रश्न है हम लोगों का, निम्नलिखित प्रश्नों का उत्तर दीजिए। क नंबर है, परिवर्तन कितने प्रकार के होते हैं? तो उत्तर है परिवर्तन दो प्रकार के होते हैं, भौतिक परिवर्तन और रासायनिक परिवर्तन, ठीक है। और ख नंबर है, कच्चे आम का पकना कौन सा परिवर्तन है तथा क्यों? तो इसका उत्तर है कच्चे आम का पकना रासायनिक परिवर्तन है, क्योंकि एक बार आम के पकने पर दोबारा उसे कच्चा नहीं किया जा सकता, ठीक है। और ग नंबर है, भौतिक तथा रासायनिक परिवर्तन के अंतर को उदाहरण सहित लिखिए। तो पहले भौतिक परिवर्तन देखेंगे, तो उत्तर में भौतिक परिवर्तन है वह परिवर्तन जिसमें परिवर्तन के पश्चात पदार्थ को पुनः अवस्था में प्राप्त किया जा सके, भौतिक परिवर्तन कहलाता है। इसमें परिवर्तन के पश्चात कोई नया पदार्थ नहीं बनता है, बस उसके भौतिक गुणों में परिवर्तन आ जाता है। भौतिक परिवर्तन अस्थायी होता है, जैसे लोहे और गंधक के चूर्ण को मिला देने पर भौतिक परिवर्तन है, क्योंकि चुंबक की सहायता से लोहे के चूर्ण को उसके मूल रूप में पृथक किया जा सकता है। दोस्तों पृथक मतलब होता है अलग, ठीक है, उसे अलग किया जा सकता है। अथवा इस मिश्रण को पानी में डालने पर लोहे का चूर्ण तली में बैठ जाएगा और गंधक तैरता रहेगा। इस प्रकार गंधक को भी मूल रूप से, मूल रूप में मिश्रण से अलग किया जा सकता है, ठीक है। तो भौतिक परिवर्तन के बारे में जान लिए, अब हम लोग रासायनिक परिवर्तन के बारे में जानेंगे, ठीक है। तो वह परिवर्तन जिसमें परिवर्तन के पश्चात पदार्थ को पुनः पूर्ण अवस्था में आसानी से प्राप्त न किया जा सके, रासायनिक परिवर्तन कहलाता है, ठीक है। इसमें एक नया पदार्थ बनता है, यह अस्थायी होता है। परिवर्तन के पश्चात पदार्थ के भौतिक एवं रासायनिक गुण दोनों बदल जाते हैं, जैसे कि लोहे और गंधक के चूर्ण से बने मिश्रण को गर्म करने के बाद जो नया पदार्थ आयरन सल्फाइड बनता है, उससे पुनः लौह चूर्ण या गंधक चूर्ण प्राप्त नहीं किया जा सकता है। इस पदार्थ चुंबक आकर्षित न नहीं कर पाता है और पानी में डालने पर नया नया समस्त पदार्थ डूब जाता है। घ नंबर है, ऊष्मा अवशोषित होने वाले दो परिवर्तन लिखिए। तो पहला है मैग्नीशियम ऑक्साइड, यानी कि मैग्नीशियम का होता है Mg और ऑक्सीजन का होता है O, ठीक है। तो इसका बनेगा मैग्नीशियम ऑक्साइड बन जाएगा, यानी कि MgO, ठीक है। और दूसरा है मैग्नीशियम ऑक्साइड यानी MgO प्लस जल यानी H2O, ठीक है, डैश मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड यानी कि MgOH2, ठीक है। और उष्मा अवशोषित होने वाले परिवर्तन है ये, ठीक है। और अगला नंबर है क्रिस्टलीकरण से आप क्या समझते हैं, फिटकरी से क्रिस्टल कैसे बनाएंगे? तो उत्तर है इसका, किसी पदार्थ के शुद्ध तथा बड़े माप के क्रिस्टल उसके विलयन से प्राप्त किए जा सकते हैं। यह प्रक्रिया क्रिस्टलीकरण कहलाती है। फिटकरी का क्रिस्टलीकरण करने की विधि, तो यह पूछा है क्वेश्चन में कि फिटकरी का क्रिस्टल कैसे बनाएंगे। तो देखिए इसका विधि है, फिटकरी का दो चम्मच चूर्ण या ले चूर्ण लेकर उसमें आधा कप पानी मिलाइए, ठीक है। फिटकरी का चूर्ण यानी उसे उसका चूर्ण जो होगा उसे उसे फोड़ेंगे तो उसका जो फूटा हुआ है भाग उसी को बोला है लेने को, और आधा कप पानी, ठीक है, उसमें मिलाना है। उसे खूब अच्छी तरह से घोलने के बाद थोड़ी देर के लिए छोड़ दें। फिर उसे उसे अच्छी तरह से घोल के उसे थोड़ी देर के लिए हम लोग को छोड़ देना है। अब इसमें से एक छोटा साखी लेकर उसमें धागा बांधकर आधे कप पानी में डुबोकर छोड़ दें। एक सप्ताह बाद आप देखेंगे कि फिटकरी का एक छोटा टुकड़ा धीरे धीरे बड़ा हो गया है। इस बड़े टुकड़े को तोड़कर हम पुनः फिटकरी के छोटे छोटे क्रिस्टल प्राप्त कर सकते हैं, ठीक है। तो छः नंबर प्रश्न है, आप यह कैसे दिखाएंगे कि दही का जमना एक रासायनिक परिवर्तन है? तो उत्तर है इसका, दूध से दही का जमना एक रासायनिक परिवर्तन है क्योंकि दूध को जमाने के बाद जो दही प्राप्त होते हैं वह रंग, रूप, आकार तथा गुण में दूध से भिन्न होते हैं। दही से पुनः दूध प्राप्त नहीं किया जा सकता। सही बात है, दूध से हम लोगों को दही, हम लोग दूध से दही बना लेंगे लेकिन दही से कभी भी दूध नहीं बना सकते हैं। दूध का दही में परिवर्तन अस्थायी होता है, ठीक है। तो सात नंबर है प्रश्न, कॉपर सल्फेट के क्रिस्टल कैसे बनाते हैं, इसका वर्णन कीजिए। तो उत्तर है, एक बीकर में लगभग एक कप पानी लें। इसमें कुछ बूंद सल्फ्यूरिक अम्ल की डालें। जल को गर्म करें। जब यह उबलना आरंभ करे तो उसमें कॉपर सल्फेट का चूर्ण डालते जाए और चम्मच की सहायता से घोलते जाए। जब घुलना बंद हो जाए तो एक अन्य बीकर में विलयन को सल्फ विलयन को फिट, फ़िल्टर पेपर से छान लें। बीकर को स्थिर स्थान पर रख दें। ध्यान रहे वह हिले डुले नहीं। कुछ समय या दिन उपरांत देखें। ठीक है, कुछ समय या दिन के बाद देखना है। ठीक है, उसको कुछ समय या दिन के बाद देखेंगे। आपको कॉपर सल्फेट के के क्रिस्टल बीकर तली में दिखेंगे। क्रिस्टलीकरण भौतिक परिवर्तन को एक एक उदाहरण है। ठीक है, आठ नंबर प्रश्न है, जब नींबू के रस में खाने का सोडा मिलाया जाता है तो बुलबुले बनते हैं और गैस निकलती है। वह किस प्रकार का परिवर्तन है, समझाइए। ठीक है, तो इसका उत्तर है, जब नींबू के रस में खाने का सोडा मिलाया जाता है तो बुलबुले बनते हैं और गैस निकलती है। वह यह एक रासायनिक परिवर्तन है क्योंकि नींबू का रस और अम्ल और, और खाने का सोडा प्रतिक्रिया कर एक नया पदार्थ बनाते हैं। जैसे आप लोग देख सकते हैं नीचे नींबू का रस यानी कि साइट्रिक एसिड, इसका होता है H three C C six H five O seven plus खाने का सोडा यानी क्षार three N A H C O three dash car carbon hydroxide plus जल प्लस लवण यानी कि कार्बन हाइड्रोक्साइड का होता है three C O two plus three H two O plus N A three C six H five O seven. तो दोस्तों आपको यह वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट में ज़रूर बताएँ और अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो हम लाइक सब्सक्राइब ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा हमारे दोस्तों को शेयर करें। धन्यवाद।